दोस्तों, क्या आप bluetooth के थ्रू से किसी भी device को अपने computer से कनेक्ट करना चाहते हैं और वह कनेक्ट नहीं हो रहा है? दोस्तों, आप अपने computer में bluetooth को on कर दे रहे हैं और search कर रहे हैं तो वहां पे केवल घूम रहा है, प्रोसेस कर रहा है, कोई भी bluetooth का device जो है वो शो नहीं कर रहा है दोस्तों, और आप बहुत परेशान हो गए हैं, सारा प्रयास करके देख लिए हैं फिर भी आप इस प्रॉब्लम को फिक्स नहीं कर पा रहे हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि आपको इस प्रॉब्लम को फिक्स कैसे करना है। बस आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो को आपको पूरा वॉच करना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको केवल विंडोज 7 में बताऊंगा, विंडोज 10 में किसी और वीडियो में बता दूंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी तक आपके साथ तो हो क्या रहा होगा कि आप है सो इस तरह bluetooth device को search कर रहे होंगे और आपका यहाँ पे कोई भी bluetooth का device जो है दोस्तों वो नहीं शो कर रहा होगा। भले ही आप यहाँ पे कितना भी देर वेट कर रहे होंगे फिर भी यहाँ पे आपका कोई भी bluetooth का device शो नहीं कर रहा होगा। तो देखिए दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों, my computer को खोलना है, ठीक है। My computer को खोलने के बाद आपको जाना है सीधे सी ड्राइव में। सी ड्राइव में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे सर्च बार में आपको टाइप करना है F S Q I R T, ये लिख के आपको एंटर कर देना है। उसके बाद वेट करना है खुलने का। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा bluetooth जो है वो आ गया था। हमें करना क्या है कि सबसे ऊपर वाले में राइट क्लिक करके सेंड टू डेस्कटॉप कर देना है। तो इसका जो शॉर्टकट है दोस्तों वो डेस्कटॉप में आ जाएगा। देखिए आ गया था। हमें करना क्या है कि यहाँ से search करके देखना है, इसको खोल के यहाँ पे सेंड फाइल में क्लिक करना है और यहाँ से search करके देखना है कि आपका bluetooth का device यहाँ पे फाइंड कर पाता है या नहीं कर पाता है, कि इसी तरह गोल गोल घूमते ही रहता है जिस तरह वहां पे घूम रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करके देख लेना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक चीज का ये ध्यान रखना है कि आप जिस भी bluetooth के device को अपने computer से कनेक्ट करना चाहते हैं उसे अपने computer के एकदम पास में रखना है और उसका bluetooth on कर देना है। चाहे आप headphone को कनेक्ट करना चाहते हैं, earphone को या home theater को या मोबाइल को, उसका bluetooth ऑन कर देना है, तभी यहाँ पे search करेगा। तो देखिए इतना देर हो गया, यहाँ पे कोई भी device ऑन नहीं किया, तो इसको क्लोज कर देते हैं, इसका कोई फायदा नहीं हुआ। यहाँ से नहीं search करता है लेकिन यहाँ से कर लेता है, तो यहाँ से भी नहीं किया, इसका मतलब प्रॉब्लम बड़ा है। तो हमें करना क्या है दोस्तों कि my computer के ऊपर राइट क्लिक करना है और प्रॉपर्टीज में चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा device manager, देखिए यहाँ पे दिख रहा है device manager, ठीक है। तो इस device manager को हमें करना क्या है दोस्तों, खोलना है। क्लिक कर दीजिए, खुल जाएगा। device manager खुलने के बाद दोस्तों हमें करना क्या है कि यहाँ पे bluetooth दिख जाएगा, ठीक है। नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे व्यू में क्लिक करके शो हिडन डिवाइस कर दीजिए तो आ जाएगा। आने के बाद हमें करना क्या है, bluetooth को खोलना है। खोलने के बाद bluetooth के ऊपर राइट क्लिक करना है और अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर में हमें क्लिक कर देना है और search कर देना है ऑटोमेटिकली। उसके बाद देखना है कि प्रॉब्लम फिक्स हुआ या नहीं हुआ, तो क्लोज कर देते हैं। यहाँ पे एक एरर और भी दिखा रहा है दोस्तों, देखिए गौर से देखिएगा तब दिखेगा। यहाँ पे देखिए bluetooth में क्या है कि कुछ यहाँ पे येलो एरर आ रहा है, ठीक है, इसलिए भी नहीं काम कर रहा है।
तो देखिए इसको फिक्स कर कैसे करते हैं, तो इसी के ऊपर हम राइट क्लिक करते हैं और इसको एनेबल कर देते हैं। देखिए यहाँ पे डिसेबल है इसलिए नहीं काम कर रहा है, तो इसको अनेबल कर देते हैं, ठीक है। यदि आपका डिसेबल होगा तो आपको भी इनेबल कर लेना है। देखिए अब येलो एरर यहाँ से हट गया, देखिए जो येलो एरर दिखा रहा था यहाँ पे Bluetooth में वो हट गया। येलो एरर तो हट गया, लेकिन Bluetooth search कर रहा है या नहीं एक बार यहाँ से चेक कर लेते हैं, ठीक है। देख लेते हैं कि search कर रहा है या नहीं कर रहा है। यहाँ पे एड डिवाइस में जाते हैं और देखते हैं search कर रहा है या नहीं कर रहा है, कि उसी तरह दिखा रहा है। तो यहाँ पे नहीं कर रहा, देखिए कर लिया, एक डिवाइस यहाँ पे शो कर दिया, ठीक है। तो ये एक डिवाइस तो किया है, अब ये दूसरा डिवाइस, मेरा डिवाइस यहाँ पे नहीं, पता नहीं किसका डिवाइस है, तो मैं अपना डिवाइस को कनेक्ट करके दिखाऊंगा। यदि आपका search किया तो ठीक है दोस्तों, जो मैंने यहाँ पे बताया इनेबल और अपडेट करने के बाद आपका search किया तो ठीक है, नहीं किया तो और भी तरीका बताते हैं। तो आपको करना क्या है दोस्तों कि विंडोज की प्लस are की को आपको एक साथ प्रेस कर देना है, तो आपका रन का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको लिखना है services dot M S C, ये लिख के आपको एंटर कर देना है, ठीक है। एंटर करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह खुलेगा, तो आपको करना क्या है, इसको मैक्सिमाइज कर देना है और यहाँ पे आपको ढूंढना है Bluetooth सपोर्ट सर्विसेज। ये जो है ना Bluetooth सपोर्ट सर्विसेज, ये यदि आपका ऑटोमेटिक पे नहीं हुआ तो इस कारण भी जो है आपका कनेक्ट नहीं लेगा, ठीक है। तो इसको खोलना है, खोलने के बाद यहाँ पे आपको देखना है कि ऑटोमेटिक में आपका दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है। ये किसी भी कीमत में यहाँ पे ऑटोमेटिक में होना चाहिए, नहीं तो आपका search नहीं करेगा और कनेक्ट भी नहीं लेगा। तो यदि आपका इस तरह मैनुअल हो गया होगा या कोई और भी डिसेबल हो गया होगा तो आपको ऑटोमेटिक में क्लिक करके स्टार्ट कर देना है, इसको स्टार्ट कर देना है। उसके बाद अप्लाई कर देना है और ओके कर देना है। तो उसके बाद इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद दोस्तों ये तो वो वाला है, इस सबको हटाइए। उसके बाद जो है यहाँ से खोलिए, चाहे ऊपर से खोलिए या नीचे से खोलिए, और यहाँ पे जाइए, देखिए अब कितना सारा डिवाइस यहाँ पे शो करने लगा। ये जो है ये मेरा डिवाइस दिखा रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे तीन डिवाइस शो करने लगा, पहले एक भी नहीं कर रहा था, लेकिन देखिए प्रॉब्लम दूर हो गया। यदि आपका दूर हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो एक उपाय आपको और बताते हैं। आपको करना क्या है दोस्तों कि यहाँ पे स्टार्ट के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे डिवाइसेस एंड प्रिंटर्स में आपको कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आपको देखना है कि आप किस डिवाइस को कनेक्ट कर रहे थे, जैसे कि मोबाइल को कनेक्ट कर रहे थे तो क्या हुआ यहाँ पे शो कर रहा है, यदि कर रहा है तो उसको तुरंत रिमूव कर दीजिए, ठीक है। पहले से आपका पेयर होगा, पेयर पहले से किया हुआ होगा तो उस कारण भी जो है शो नहीं करता है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, रिमूव कर देना, रिमूव डिवाइस करके यस कर देना। तो देखिए मैं अपने मोबाइल को यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ, हो गया रिमूव। अब आपको करना है दोस्तों एड डिवाइस में क्लिक करना। अब आपका जो मोबाइल है, यानी कि आप मोबाइल को कनेक्ट कर रहे होंगे तो आपका मोबाइल यहाँ पे शो करेगा, ठीक है। वेट करना है और फिर से पेयर करना है, क्योंकि बहुत दिन हो गया रहता है पेयर करने का, तो फिर कनेक्ट नहीं लेता है। तो देखिए यहाँ पे आ गया, तो इसको यहाँ पे क्लिक करते हैं और नेक्स्ट कर देते हैं। उसके बाद हम दोबारा से कनेक्ट करते हैं, तो यही ऑप्शन आपके मोबाइल में भी आएगा। तो आपको कुछ नहीं करना, मोबाइल में पेयर में क्लिक कर देना है और यहाँ से नेक्स्ट कर देना है, दोबारा से कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। बहुत दिन यदि पेयर हुआ रहता है तो उस कारण भी नहीं लेता है। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, अभी पेयरिंग ही हो रहा है, अभी कनेक्ट नहीं हुआ, तो होने देते हैं कनेक्ट। तो कनेक्ट तो हो गया दोस्तों, लेकिन यहाँ पे येलो एरर आ रहा है। देखिए, तो इस येलो एरर को अभी हम छोड़ते हैं। अभी हम कोई भी फाइल जो है वो सेंड करके देखते हैं कि सेंड होता है या यह जो येलो एरर आ रहा है यह हमें डिस्टर्ब करता है, ठीक है। तो हम जाते हैं यहाँ से एक फाइल को लेते हैं और जल्दी से सेंड करके देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम एक फोटो को सेंड करते हैं और देखते हैं कि जाता है या नहीं जाता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं सेंड वाले bluetooth में, और यही है मेरा डिवाइस ऊपर वाला, तो इसमें हम कर देते हैं क्लिक। उसके बाद यहाँ से कर देते हैं अपने मोबाइल से एक्सेप्ट, और देखते हैं जाता है कि नहीं। वाह, चला गया। देखिए यहाँ पे ग्रीन टिक लग गया, हंड्रेड परसेंट हो गया। एक और भेजते हैं थोड़ा बड़ा वाला। यहाँ पे देखिए एक फोटो है, तो इस फोटो को हम यहाँ पे सेंड करते हैं bluetooth के थ्रू से और देखते हैं जाता है या नहीं जाता है। तो यहाँ से एक्सेप्ट करते हैं मोबाइल से, तो देखिए यहाँ पे जा रहा है, यानी कि वह जो येलो एरर दिखा रहा था यहाँ पे, यह मेरा कुछ नहीं करने सका। यह येलो एरर जो है इसके बावजूद भी यहाँ पे फाइल आसानी से सेंड हो रहा है, देखिए कोई दिक्कत नहीं हुआ। तो मेरा तो यहाँ पे प्रॉब्लम फिक्स हो गया दोस्तों। तो इतना करने के बाद भी यदि आपका फिक्स नहीं हुआ तो फिर आपको करना क्या पड़ेगा दोस्तों कि अपने bluetooth के ड्राइवर को आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक है। bluetooth का जो आपका ड्राइवर होगा, यहाँ पे दिखाते हैं, ये जो bluetooth का ड्राइवर है आपका, इसको आपको सीधा सीधी हटाना पड़ेगा, अनइंस्टॉल कर देना पड़ेगा। ये जो दिखा रहा है यहाँ पे bluetooth, इस सबको हटा के नया वाला एकदम लेटेस्ट वर्जन वाला डालना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपका काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। तो इस वीडियो में दोस्तों मैंने इतना सारा आपको चीज़ बताया, तो सारे चीज़ को आप अप्लाई कीजिए और देखिए कि आपका काम करता है या नहीं करता। नहीं करता तो सीधा सीधे ड्राइवर को इंस्टॉल कीजिए और नया वाला इंस्टॉल कीजिए।